हेलो एवरीवन, Computer lab में आप सबका स्वागत है। आज MS word की फोर्थ क्लास में हम Font group सीखने वाले हैं। Font group में मौजूद ऑप्शन हमें हेल्प करते हैं फॉन्ट को फॉर्मेट करने में, जैसे साइज इंक्रीज या डिक्रीज करना हो या फॉन्ट स्टाइल चेंज करना हो। लेकिन कुछ मुश्किल ऑप्शन या टूल्स भी मिलते हैं हमें, जैसे कि subscript और superscript. इनका क्या यूज होता है और कहाँ यूज होता है, आइए ये सब सीखने समझने के लिए चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। तो हम आ गए हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर Font group को समझने के लिए। यहाँ इस Font group में हमें कुछ ऐसे ऑप्शंस मिलते हैं जिसके जरिए आप अपने डॉक्यूमेंट यानी कि हमारे इस टेक्स्ट को फॉर्मेट कर सकते हैं, यानी कि इसे थोड़ा चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं। जैसे कि यहाँ हमें ऑप्शन मिलता है अलग-अलग फॉन्ट के स्टाइल्स का, यानी कि आप यहाँ से अपने फॉन्ट का स्टाइल चेंज कर सकते हैं। आप चाहें तो अपने ऑलरेडी इस लिखे हुए पैराग्राफ को चेंज कर सकते हैं, इसके फॉन्ट स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। आप अपने इस पैराग्राफ को सिलेक्ट करेंगे, क्लिक करेंगे फॉन्ट्स पर और यहाँ आपको बहुत से फॉन्ट्स मिल जाएंगे और आप यहाँ से कोई भी फॉन्ट स्टाइल चूज कर सकते हैं जो आपको पसंद लगे, जिस स्टाइल में आप चाहते हैं आपका डॉक्यूमेंट आए, आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि एरियल ब्लैक, ये देखिए एक छोटा सा प्रीव्यू भी हमें यहाँ दिखा देता है। अगर आप इस पे अपना कर्सर लेके जाते हैं तो ये आपको प्रीव्यू दिखा देगा कि आपका जो टेक्स्ट है, आपने जो पैराग्राफ सिलेक्ट किया है वो इस फॉन्ट के साथ फॉर्मेट होने के बाद कुछ ऐसा नजर आएगा। ऐसे ही आप दूसरे फॉन्ट्स को भी देख सकते हैं। तो जो फॉन्ट आपको यहाँ से पसंद आए आप यहाँ से ले सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझाने के लिए यहाँ से ले लेता हूँ, यही ले लेता हूँ एरियल ब्लैक। क्लिक करते हैं एरियल ब्लैक और देखिए आपका सिलेक्टेड पैराग्राफ उसी फॉन्ट स्टाइल के साथ फॉर्मेट हो चुका है। इसका फॉन्ट का स्टाइल अब चेंज हो चुका है। ये देखिए ये अब एरियल ब्लैक है। देखिए यहाँ पे भी नाम दिखाएगा आपका। आगे बढ़ते हैं, आगे हमें मिलता है यहाँ पर हमारे फॉन्ट का साइज, यानी कि आपको अपने फॉन्ट का साइज छोटा या बड़ा करना हो तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। आप यहाँ क्लिक करते हैं, आपकी एक लिस्ट ओपन होती है और यहाँ से आप कोई भी साइज चूज कर सकते हैं अपने टेक्स्ट के लिए, अपने पैराग्राफ के लिए। आपने जो पैराग्राफ सिलेक्ट किया है उस पर ये वही टेक्स्ट का साइज अप्लाई कर देगा और यहाँ भी आपको एक प्रीव्यू दिखाएगा कि आप ये साइज सिलेक्ट करेंगे तो आपका पैराग्राफ कुछ ऐसा नजर आएगा, आपका टेक्स्ट, आपका फॉन्ट कुछ इस तरीके से बड़ा हो जाएगा। तो आप यहाँ से कोई भी नंबर चूज कर सकते हैं। अगर आप छोटा करना चाहते हैं तो एक छोटा नंबर चूज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं आपका टेक्स्ट बड़ा हो जाए तो यहाँ से उतना ही बड़ा नंबर आप चूज कर सकते हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ से चूज कर लेता हूँ 14 और देखिए इस फॉन्ट का साइज अब 14 हो चुका है, यानी कि अब ये पहले से थोड़ा बड़ा हो चुका है। हम इसे कंपेयर करें दूसरे पैराग्राफ से, यहाँ क्लिक कर दीजिए और ये आपको बता देगा कि पहले ये 11 था और अब ये 14 हो गया है। ठीक है, तो यहाँ से भी आप अपना फॉन्ट का साइज चेंज कर सकते हैं। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट ऑप्शन की ओर, जो कि है Grow font and shrink font, ये भी हमारे फॉन्ट का साइज ही चेंज करने के काम आते हैं। ग्रो फॉन्ट यानी कि नाम से पता चल रहा है ये आपके फॉन्ट को बड़ा कर देगा, स्टेप बाय स्टेप करेगा। आप यहाँ से कोई भी नंबर लेके कर रहे थे, इस बार ये क्या करेगा, स्टेप बाय स्टेप आपके फॉन्ट को बड़ा करेगा। आप जितनी बार क्लिक करेंगे इसका साइज उतना ही बड़ा होता चला जाएगा। और अगर आप क्लिक करते हैं श्रिंक फॉन्ट पर तो स्टेप बाय स्टेप ये आपके फॉन्ट को छोटा करता चला जाएगा। जितनी बार क्लिक करेंगे ये उतनी बार इसे छोटा कर देगा। तो अगर आप इस तरीके से अपने फॉन्ट का साइज इंक्रीज या डिक्रीज करना चाहते हैं तो ग्रो फॉन्ट और श्रिंक फॉन्ट पर क्लिक करके कर सकते हैं। और अगर आप इसकी शॉर्टकट की जानना चाहते हैं तो देखिए आप इस पर अपना माउस लेके जाते हैं तो ये आपको शॉर्टकट की भी बता देता है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की ओर, जो कि यहाँ मिलता है हमें बोल्ड। कंट्रोल प्लस बी इसकी शॉर्टकट की भी दिखा रहा है। बोल्ड का क्या होता है काम, आप देखिए आपको अपने टेक्स्ट को, अपने फॉन्ट को थोड़ा डार्क दिखाना हो, चाहते हैं थोड़ा डार्क नजर आए, आपका फॉन्ट का स्टाइल भी यही रहे, साइज भी यही रहे, लेकिन थोड़ा डार्क नजर आए, थोड़ा मोटा हो जाए, तो उसके लिए आप चूज कर सकते हैं बोल्ड इफेक्ट। क्लिक करते हैं बोल्ड तो देखिए आपका टेक्स्ट भी वही है, यानी कि इसका स्टाइल भी वही है, इसका साइज भी वही है, लेकिन देखिए इन दोनों में कितना फर्क है, है ना। ये थोड़ा डार्क हो गया, आपके टेक्स्ट को थोड़ा इसने मोटा कर दिया है, तो इसे कहते हैं हम बोल्ड, यानी कि इसे थोड़ा बोल्ड कर दिया है। अगर आप इस इफेक्ट को ऐसे रखना चाहते हैं रख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं ये हट जाए तो क्या करेंगे, आप अपने पैराग्राफ को दोबारा सिलेक्ट करेंगे, दोबारा क्लिक करेंगे बोल्ड पे, तो इसका इफेक्ट हट भी जाएगा। ठीक है, तो अगर आप ऐसा चाहते हैं कि थोड़ा डार्क नजर आए तो आप उसे बोल्ड कर सकते हैं। ये इसलिए भी काम आ सकता है, कोई इंपॉर्टेंट वर्ड आपको शो कराना हो कि ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, तो आप उस सिंगल वर्ड को ऐसे सिलेक्ट करके दिखा सकते हैं, बोल्ड करके शो कर सकते हैं। ठीक है, इसी के जैसे एक और ऑप्शन हमें मिलता है जो कि है italic. Italic क्या करता है, ये हमारे अक्षरों को, हमारे फॉन्ट को थोड़ा टेढ़ा करके लिख देता है। कंट्रोल प्लस आई इसकी शॉर्टकट की हमें शो कर रहा है। आप क्लिक करते हैं italic पे तो आपका सिलेक्टेड फॉन्ट कुछ वैसा ही टेढ़ा हो जाता है, थोड़ा तिरछा हो जाता है। ये देखिए, ये सेकंड पैराग्राफ देखिए, ये थोड़ा सीधा लिखा हुआ है ना, हर अल्फाबेट बिल्कुल नॉर्मल तरीके से लिखा हुआ है, लेकिन हमने जहां italic इफेक्ट अप्लाई किया था वहां हमारा टेक्स्ट थोड़ा झुक गया, थोड़ा तिरछा नजर आ रहा है। अगर आप इसे हटाना चाहते हैं तो दोबारा क्लिक कर दीजिए, आपका ये italic इफेक्ट हट जाएगा। ये देखिए, ये फिर से नॉर्मल हो गया। सेम ऐसे ही हमें ऑप्शन मिलता है अंडरलाइन, यानी कि अगर आपको ये पैराग्राफ या कोई एक सिंगल लाइन अंडरलाइन करके दिखानी हो, दिखाना चाहते हो कि हाँ ये थोड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, अंडरलाइन कर देते थे, जैसे हम नोटबुक में भी कर देते थे कभी कभी शो करने के लिए कि ये एक इंपॉर्टेंट लाइन है, तो यहाँ भी आप ऐसा कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस यू इसकी शॉर्टकट की आप क्लिक करते हैं इस पर तो आपके सिलेक्टेड टेक्स्ट पर अंडरलाइन आ जाएगी और ये उसे अंडरलाइन करके ऐसे दिखा देगा। इसके बगल में एक छोटा एरो भी नजर आ रहा है, आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से क्या होता है, आपको अंडरलाइन के अलग अलग ऑप्शंस मिल जाते हैं। फिलहाल यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन सिलेक्ट है वो है ये फर्स्ट वाला, यानी कि एक सिंगल लाइन हमें नजर आ रही है। सेकंड आप चूज करते हैं तो यहाँ ऑप्शन मिलता है हमें, ये डबल अंडरलाइन कर देगा, यानी कि देखिए दो लाइन है, अब इसको अंडरलाइन करती हुई नजर आ रही है, है ना। तो यहाँ से आप अपनी अंडरलाइन को भी फॉर्मेट कर सकते हैं कि कैसी नजर आए। ये देखिए, ये थोड़ी मोटी अंडरलाइन है, ऐसे ही आपको डॉटेड में मिल जाएगी, अलग अलग तरीके से डॉटेड में मिल जाएगी या ऐसे जिगजैग भी मिल जाएगी। जैसे ही आप चाहें यहाँ से अंडरलाइन चूज कर सकते हैं। और अगर आप क्लिक करते हैं मोर अंडरलाइंस तो यहाँ पर आपको फॉर्मेटिंग के और भी बहुत से इफेक्ट मिल जाते हैं। जैसे आपको अपनी फॉन्ट का स्टाइल भी यहाँ से चेंज करना हो, उसे italic करना हो, bold करना हो या उसका साइज इंक्रीज या डिक्रीज करना हो तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। साथ ही यहाँ से अंडरलाइन का स्टाइल भी आप चूज कर सकते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ आपको और भी ज्यादा इफेक्ट मिल जाते हैं। और यहाँ से आप चूज कर सकते हैं कि आपकी अंडरलाइन का कलर क्या हो। फिलहाल ये ब्लैक कलर में नजर आ रही है, आप चाहें तो इसे ब्लू भी कर सकते हैं। और साथ ही यहाँ पे मिलते हैं और अलग अलग इफेक्ट, जैसे कि स्ट्राइक थ्रू, यानी कि स्ट्राइक थ्रू कर देंगे तो क्या होगा, देखिए यहाँ मैं प्रीव्यू दिखा रहा है, ये क्या किया इसने, फॉन्ट को क्रॉस करती हुई एक लाइन आ जाएगी। अगर आप चूज करते हैं स्ट्राइक थ्रू, हटा देते हैं टिक मार्क तो वो हट भी जाएगी। डबल स्ट्राइक थ्रू यानी कि दो लाइनें हमारे टेक्स्ट को काटती हुई ऐसे गुजर जाएंगी। Superscript और subscript अभी हम आगे सीखने वाले हैं। शेडो पे क्लिक करते हैं तो क्या होगा, आपके टेक्स्ट को हल्की सी शेडो मिल जाएगी, मानो इसकी परछाई हमारे पेज पर पड़ रही हो। क्लिक करते हैं एम्बोस तो हमारा टेक्स्ट कुछ ऐसे नजर आएगा। हटा देते हैं और अगर आप चूज करते हैं इनग्रेव तो हमारा टेक्स्ट कुछ ऐसा नजर आएगा। ये हमारे टेक्स्ट को फॉर्मेट करेगा। स्मॉल कैप्स आप चूज करते हैं तो क्या होगा, सभी लेटर्स कैपिटल हो जाएंगे और हमारा जो फर्स्ट लेटर होगा वो थोड़ा साइज में बड़ा होगा। और अगर आप चूज करते हैं ऑल कैप्स तो क्या होगा, सभी लेटर एक ही साइज के होंगे और सभी कैपिटल लेटर्स में आ जाएंगे। और अगर आप चूज करते हैं हिडन तो हमारा सिलेक्टेड टेक्स्ट हाइड हो जाएगा। देखिए वो लाइन गायब हो चुकी है। अंडू कर देते ताकि वापस आ जाए। ठीक है, तो ये तो थे हमारे ऑप्शन मोर अंडरलाइंस में जो हमें मिलते हैं, जो हमें कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शन मिलते हैं अंडरलाइन से रिगार्डिंग, आपकी फॉन्ट के रिगार्डिंग। अंडरलाइन कलर आप यहाँ से भी डायरेक्ट चूज कर सकते हैं, आपको यहाँ मोर अंडरलाइंस में जाने की जरूरत नहीं है अगर आपको सिर्फ अंडरलाइन का कलर चेंज करना है तो। इसे रेड करके देख लेते हैं, क्लिक करते हैं रेड कलर पे और देखिए मेरे सिलेक्टेड टेक्स्ट पर रेड कलर की अंडरलाइन आ चुकी है। और इन केस अगर आप इसे हटाना चाहते हैं तो अपनी लाइन को दोबारा सिलेक्ट करो, दोबारा क्लिक करो अंडरलाइन और ये अंडरलाइन हट भी जाएगी। अब हमें वही सेम ऑप्शन मिलता है यहाँ पर स्ट्राइक थ्रू, जो कि अभी हमने यहाँ मोर अंडरलाइंस में भी देखा था, है ना। मोर अंडरलाइंस में क्या होता है, आपको ज्यादा ऑप्शन मिल जाते हैं स्ट्राइक थ्रू के भी, आपको डबल स्ट्राइक थ्रू भी करने का ऑप्शन मिल जाता है वहां से, लेकिन यहाँ से आप सिंगल स्ट्राइक थ्रू करना चाहे तो यानी कि सिंगल एक लाइन आपके फॉन्ट को काटती हुई चली जाएगी। आपका जो भी टेक्स्ट सिलेक्ट होगा उसको ऐसे स्ट्राइक थ्रू इफेक्ट दे देगा। और अगर आप चाहते हैं ये इफेक्ट हट जाए तो आप दोबारा अपने फॉन्ट को सिलेक्ट करो, दोबारा क्लिक करो स्ट्राइक थ्रू पर और ये वही इफेक्ट हटा देगा और आपका फॉन्ट पहले जैसा नॉर्मल हो जाएगा। अब बारी आती है हमारे दो ऑप्शन subscript और superscript की। ये कैसे यूज होते हैं, ये देखिए दिखते भी थोड़े अजीब से है ना, इन्हें देख के समझ नहीं आता कि इनका यूज क्या है। तो आइए मैं आपको इनका यूज समझा देता हूँ। कई बार क्या होता है, आपको कुछ साइंस का फॉर्मूला लिखना होता है या मैथ की कोई इक्वेशन लिखनी होती है, तो उसमें क्या कंडीशन मिल जाती है आपको। मान लीजिए मैं आपको एक कंडीशन दे देता हूं कि H2O लिखो। आप कैसे लिखोगे H2O?
आपने लिख तो दिया H2O, लेकिन क्या H2O जो कि पानी का फॉर्मूला होता है उसमें टू इस तरीके से लिखा जाता है? नहीं ना। H2O लिखते हैं हम तो टू को कैसे लिखा करते थे हम? टू को H की बॉटम में बिल्कुल छोटे साइज में लिखा करते थे, है ना, ऐसे नॉर्मली नहीं लिखा करते थे। ये गलत है फॉर्मूला अगर H2O आप लिखते हैं तो। तो इसे आप बिल्कुल वैसे ही कैसे लिख सकते हैं जैसे आप अपनी नोटबुक में लिखा करते, यानी कि टू को साइज में छोटा करके H की बॉटम में लिखना हो तो आप इसे उस तरह से लिखने के लिए यूज कर सकते हैं अपना ऑप्शन subscript. आप कैसे करेंगे, सबसे पहले तो आप नॉर्मली लिख देंगे ऐसे H2O और ओनली टू को सिलेक्ट करेंगे, subscript पर क्लिक, और ये देखिए अब आपका टू छोटा होके H के बॉटम में आ चुका है। ये देखिए, है ना, अब ये H के बॉटम में, उसके बिल्कुल ठीक बराबर नहीं है, है ना, ये उसके नीचे है। तो ऐसे आप यूज कर सकते हैं अपना ऑप्शन subscript. इसके अपोजिट हमें ऑप्शन मिलता है यहाँ पर superscript. ये कैसे काम करता है, ये देखिए कई बार कैसे होता है, हम मैथ में कुछ सवाल किया करते थे जहां हमें बोल दिया जाता था तीन की पावर दो है, ठीक है, यानी कि टू जो है इसकी पावर है थ्री की। तो क्या टू हम ऐसे लिखा करते थे बिल्कुल बगल में इसके? नहीं ना, हम ऐसे नहीं लिखते थे। टू क्या होता था, टू थोड़ा साइज में छोटा होता था और बिल्कुल टॉप में लिखा होता था। तो यहाँ आपको टू कुछ इस तरीके से लिखना हो तो आप यूज कर सकते हैं superscript. ठीक वैसे ही पहले आप इसे नॉर्मली लिख लेंगे, ओनली टू को सिलेक्ट करेंगे क्योंकि ये आप ऊपर लिखना चाहते हैं, और क्लिक करेंगे superscript और आपका टू बिल्कुल वैसे ही छोटा होके टॉप पर चला जाएगा। और अब आप परफेक्ट तरीके से अपनी इक्वेशन, कोई भी सवाल मैथ का ऐसा कोई भी सवाल जहां आपको पावर देनी पड़े तो ऐसे लिख सकते हैं, है ना। तो यही था यूज हमारा superscript और subscript का। बढ़ते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की ओर जो कि है चेंज केस। चेंज केस से यहाँ हमारा मतलब है आपके लिखने का तरीका, कि आपने अपना डॉक्यूमेंट, अपना टेक्स्ट किस तरीके से लिखा है और आप उसे किस तरीके से लिखना चाहते हैं या चेंज करना चाहते हैं। कहने का मतलब है हम कोई भी लाइन लिखते हैं इंग्लिश में तो हमारा पहला अल्फाबेट कैपिटल होता है और बाकी सब स्मॉल होते हैं, है ना। देखिए यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही हो रहा है, यहाँ हमने फुल स्टॉप लगाया, लाइन खत्म हो गई, सेकंड लाइन शुरू हुई तो क्या किया इसने, फिर से हमारा पहला अल्फाबेट कैपिटल किया और बाकी सब स्मॉल किया, है ना। हम ऐसे ही लिखते हैं नॉर्मली इंग्लिश में। तो ये होता है हमारा सेंटेंस केस, यानी कि कोई भी सेंटेंस लिखते हैं तो हम उसकी शुरुआत करते हैं कैपिटल लेटर के साथ और बाकी सब स्मॉल। तो ये बाय डिफॉल्ट सेंटेंस केस पे ही चलता रहता है। और अगर इन केस आपको जरूरत पड़ती है कि ये पूरा टेक्स्ट आपको लोअर केस में लिखना था, यानी कि छोटे अक्षरों में लिखना था, लेकिन आपने लिख दिया सेंटेंस केस में, तो क्या करेंगे आप, दोबारा टाइप करेंगे सारा? नहीं ना। तो उसके लिए आप यहां से ऑप्शन चूज कर सकते हैं लोअर केस। मैंने फिलहाल यहाँ पर ओनली फर्स्ट पैराग्राफ सिलेक्ट किया है और क्लिक करता हूं लोअर केस, तो क्या होता है, मेरा पूरा पैराग्राफ जो है अब स्मॉल लेटर्स में लिखा हुआ है। अब यहाँ पर कोई भी कैपिटल लेटर मौजूद नहीं है, चाहे वो लाइन का फर्स्ट अल्फाबेट ही क्यों ना हो। अभी यहाँ पर कोई भी कैपिटल लेटर नहीं मिलेगा, सब स्मॉल हो गए हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अब हमें यहाँ कौन सा ऑप्शन मिलता है। नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर हमारे पास अपर केस। देखिए ये जिस तरीके से लिखा हुआ है उससे भी हमें देख के पता चल जाता है ये क्या करेगा। यहाँ पूरा वर्ड कैपिटल लेटर्स में लिखा हुआ और नाम से भी पता चल रहा है अपर केस, यानी कि क्या करेगा, ये हमारे सिलेक्टेड टेक्स्ट को अपर केस में लिख देगा, यानी कि सभी लेटर्स को कैपिटल कर देगा। अब देखिए यहाँ पर कोई भी स्मॉल लेटर मौजूद नहीं है, हमारा पूरा टेक्स्ट, हमारा पूरा पैराग्राफ कैपिटल लेटर्स में इसने चेंज करके दे दिया है। आपको पूरा पैराग्राफ शुरू से लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप ऐसी कोई गलती कर देते तो। आप यहाँ से केस चेंज कर सकते हैं। और अगर आप चूज करते हैं कैपिटलाइज ईच वर्ड, तो ये क्या करेगा, हर वर्ड के पहले अल्फाबेट को कैपिटल कर देगा और बाकी सबको स्मॉल कर देगा। ठीक है, सेंटेंस केस क्या करता था, लाइन के पहले अल्फाबेट को कैपिटल कर देता था, लेकिन कैपिटलाइज ईच वर्ड क्या करेगा, हर वर्ड के पहले अल्फाबेट को कैपिटल कर देगा। क्लिक करते हैं और देखते हैं, देखिए ऑन वर्ड है, इसका पहला अल्फाबेट कैपिटल है, इसी तरह दा, इसी तरह इंसर्ट, टैब और बाकी हर वर्ड का पहला लेटर कैपिटल कर दिया है इसने, है ना। तो ये यूज होता है हमारा कैपिटलाइज ईच वर्ड का। और अगर आप चूज करते हैं टॉगल केस, तो ये इसका अपोजिट कर देगा। अभी इसने क्या किया, हर वर्ड का पहला अल्फाबेट कैपिटल किया, बाकी सबको स्मॉल किया, लेकिन टॉगल केस इसका उल्टा करेगा, हर वर्ड के पहले लेटर को स्मॉल कर देगा और बाकी सबको कैपिटल कर देगा। क्लिक करके देखते हैं और देखिए इसने क्या किया, इसका अपोजिट कर दिया, हर वर्ड का फर्स्ट अल्फाबेट स्मॉल है और बाकी सब कैपिटल है। ये थोड़ा दिखने में भी अजीब लगता है ना, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन मौजूद है तो आपको पता होना चाहिए कि ये करता क्या है। ठीक है, इसे फिर से हम पहले जैसा नॉर्मल कर देते हैं, जो कि है हमारा सेंटेंस केस। क्लिक करते हैं और देखिए हर लाइन का पहला अल्फाबेट अब यहाँ पर कैपिटल हो गया। तो ये यूज था हमारा चेंज केस का। इन केस अगर आपको पूरा केस चेंज करना पड़ जाए, आपने पूरे लिखे हुए डॉक्यूमेंट का लिखने के बाद पता चले कि ओनली कैपिटल लेटर में लिखना था या ओनली स्मॉल लेटर में लिखना था, तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन हमें मिलता है यहाँ पर highlight करने के लिए, यानी कि कोई इंपॉर्टेंट लाइन अगर आपको नजर आ जाती है तो आप उसे highlight कर सकते हैं। जैसे हम अपनी स्कूल की नोटबुक्स में किया करते थे, कोई इंपॉर्टेंट लाइन हमें लगती थी जिसे हमें याद करने की जरूरत पड़ती थी या भविष्य में हमें जरूरत पड़ सकती थी कि हाँ ये कुछ इंपॉर्टेंट लाइन है, तो हम हाईलाइटर से उसे highlight कर देते थे। लेकिन यहाँ पीसी में, कंप्यूटर में इस टेक्स्ट में आप उसे highlight कैसे करेंगे? यहाँ हमें ऑप्शन दिया गया है टेक्स्ट highlight कलर। इसका यूज कैसे करना वो देखिए। सबसे पहले तो आप अपनी वो लाइन सिलेक्ट करेंगे जो आपको लगती है कि इंपॉर्टेंट है और मुझे भविष्य में इसको याद करने की जरूरत है, तो आप उस लाइन को ऐसे सिलेक्ट कर लेंगे। मैंने यहाँ इस लाइन को सिलेक्ट कर लिया आपको समझाने के लिए। और अब आप जाएंगे यहाँ अपने ऑप्शन पर, इसके बगल में मौजूद एक छोटे से एरो पे आप क्लिक करेंगे और चूज कर लेंगे अपना पसंद का कोई भी कलर कि किस कलर में आपकी ये लाइन, आपका ये text format हो जाए। मैं येलो ले लेता हूँ, आप चाहे तो कोई भी ले सकते हैं, ग्रीन ले सकते हो, ग्रीन ले सकते हो। ठीक है, ये देखिए ये आपकी लाइन को ऐसे highlight कर देगा। ठीक है, तो आप ऐसे जितनी चाहे लाइन ऐसे highlight कर सकते हैं।
क्लिक करके। आप किसी और कलर में इसे हाईलाइट करना चाहते हो तो बगल वाले एरो पे क्लिक करो, कोई और कलर चूज कर लो और आपकी लाइन ऐसे हाईलाइट हो जाएगी, ठीक है। और इन केस अगर आपको इसे हटाना हो तो आप फिर से पहले जैसा नॉर्मल करना चाहते हो तो क्या करेंगे, अपने टेक्स्ट को ऐसे फिर से सिलेक्ट कर लेंगे जो भी आपने हाईलाइट किया, वापस जाएंगे अपने ऑप्शन पे, एरो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर ऑप्शन मिलता है आपको नो कलर, क्लिक करेंगे नो कलर और आपके सिलेक्टेड एरिया में जितना भी टेक्स्ट आपने जो हाईलाइट किया था वो फिर से पहले जैसा नॉर्मल हो जाएगा। और लास्ट ऑप्शन जो हमें मिलता है वो है हमारे फॉन्ट का कलर। बाय डिफॉल्ट ये ब्लैक कलर में रहता है, लेकिन इन केस अगर किसी डॉक्यूमेंट की नीड है या आप थोड़ा अपने डॉक्यूमेंट को कस्टमाइज करना चाहते हो, अपने टेक्स्ट का कलर चेंज करना चाहते हो, तो यहाँ मौजूद इतने सारे कलर में से आप कोई भी कलर चूज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप चाहते हो कि आपका ये जो फर्स्ट पैराग्राफ है ये रेड कलर में आ जाए, तो आप क्या करोगे, अपने पैराग्राफ को सिलेक्ट करोगे, अपने फॉन्ट को सिलेक्ट करोगे, जितना भी आप फॉर्मेट करना चाहते हो, और फिर यहाँ से आप कलर चूज करोगे रेड, क्लिक करते हैं रेड, और आपका सिलेक्टेड पैराग्राफ, आपका सिलेक्टेड टेक्स्ट उसी कलर में फॉर्मेट हो जाएगा। अब देखिए ये टेक्स्ट आपका रेड कलर में फॉर्मेट हो चुका है। तो ये थे हमारे कुछ ऑप्शन जिनके जरिए आप अपने फॉन्ट को, अपने टेक्स्ट को, डॉक्यूमेंट को फॉर्मेट कर सकते हैं या अपनी जरूरत के हिसाब से कोई साइंस या किसी मैथ इक्वेशन को लिख सकते हैं superscript और subscript की हेल्प से। और इन केस अगर आपको बाद में ये सब फॉर्मेटिंग्स हटानी पड़ जाए तो आप कैसे हटाओगे। लास्ट ऑप्शन जो हमें यहाँ पर मिलता है वो है Clear formatting. ये क्या करता है, आपके द्वारा अप्लाई की हुई हर फॉर्मेटिंग को आपके सिलेक्टेड टेक्स्ट पे से हटा देगा सिर्फ एक क्लिक में। कैसे करेंगे, देखिए मैंने इस फर्स्ट पैराग्राफ पर मल्टीपल फॉर्मेटिंग अप्लाई की है, टेक्स्ट का साइज चेंज कर दिया है, कलर चेंज कर दिया है, अंडरलाइन कर दिया, बोल्ड भी कर दिया है। अब मैं चाहता हूं एक ही क्लिक में ये सारी फॉर्मेटिंग हट जाए और मेरा टेक्स्ट पहले जैसे नॉर्मल हो जाए। तो आप क्या करेंगे, अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे और जाएंगे अपने ऑप्शन Clear formatting पर और क्लिक करेंगे इस पर। एक सिंगल क्लिक के साथ आपकी सारी फॉर्मेटिंग हट जाएंगी और आपका टेक्स्ट, आपका पैराग्राफ फिर से पहले जैसा नॉर्मल हो जाएगा। तो ये थी आज की हमारी क्लास जिसमें आपने MS word में मौजूद Font group को सीखा। आपने सीखा कि कैसे आप अपने फॉन्ट को, अपने टेक्स्ट को फॉर्मेट कर सकते हैं, उसे अलग कलर या अंडरलाइन दे सकते हैं। और साथ ही आपने सीखा कि कैसे आप सिर्फ एक सिंगल क्लिक में उन सभी फॉर्मेटिंग्स को हटा सकते हैं। अगर आपको आज की हमारी क्लास यानी कि वीडियो पसंद आई, लाइक कीजिए और अगर आप पढ़ने लिखने के इस सफर पर हमारे साथ ऐसे ही बने रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपने सवाल और सजेशन कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। जल्द मिलेंगे आपसे अपनी अगली क्लास में, तब तक जो सीखा उसकी प्रैक्टिस कीजिए। Bye bye.